चलो guys, welcome back to the channel. कैसे हो आप सब? बढ़िया। तो गाइस आज के वीडियो में हम बात करेंगे kotak bank के Personal Loan के बारे में। अगर आपको पैसों का बहुत ज़्यादा इमरजेंसी है तो आप kotak bank से 35 लाख 35 लाख रुपीस तक का लोन यहाँ पे ले सकते हो। एंड ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आपका kotak bank में अकाउंट होना चाहिए तो ही आपको लोन मिलेगा। आपका kotak bank में अकाउंट हो या फिर ना हो तो भी आप यहाँ से लोन ले सकते हो। एंड लोन लेने का भी भैया कोई भी पर्पज़ हो सकता है, मतलब कि आपके घर में कोई शादी हो, कहीं घूमने जाना हो, कोई गैजेट खरीदना हो, किसी को पैसे लौटाने हो, किसी भी रीजन से यहाँ पे आप लोन ले सकते हो। एंड यहाँ पे जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ कि जब भी आपको पैसों का बहुत ज़्यादा इमरजेंसी पड़े ना, तो पहले आप बैंक से ही लोन लेने का ट्राई किया करो, because bank का जो इंटरेस्ट रेट रहता है वो कंपेरेटिवली कम रहता है अगर आप किसी भी Personal Loan एप्लीकेशन से अगर आप उसको कंपेयर करोगे तो। लेकिन ऐसा नहीं है कि बैंक में कोई चार्जेस नहीं होते हैं, बैंक में भी बहुत सारे चार्जेस होते हैं। जैसे कि सबसे पहले हो गया आपका इंटरेस्ट रेट, फिर हो गया प्रोसेसिंग फीस, फिर मान लो गलती से एक ईएमआई मिस कर दी तो उसके लिए चार्जेस, कितना लेट पेमेंट करोगे उसके लिए चार्जेस, मतलब बहुत सारे चार्जेस होते हैं Personal Loan के, इवन अगर आप बैंक से ले रहे हो तो भी। तो आज के वीडियो में हम सारे चार्जेस को बिल्कुल डिटेल में यहाँ पे डिस्कस करेंगे, because loan लेना बहुत ईजी होता है, लोन लेने के बाद उसको रिटर्न करना और उसके चार्जेस देना बहुत ज़्यादा झमेला होता है। सो पूरा डिटेल में हम आज के चार्जेस को डिस्कस करेंगे एंड लोन कैसे लेना है उसको भी मैं आपको पूरे डिटेल में बताऊंगा। तो वीडियो आपको काम कीजिएगा तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब सबसे पहले जैसे कि वीडियो के स्टार्ट में मैंने आपको बताया कि आप kotak bank से 35 लाख रुपए तक का लोन आप यहाँ पे इजीली ले सकते हो। इंटरेस्ट जो यहाँ पे आपको देना पड़ेगा वो 10.99% से लेके 25% तक का आपको इंटरेस्ट देना पड़ सकता है। एंड ये कैसे डिसाइड होगा कि आपको 10.99 देना है या फिर 25 देना है या बीच का कुछ अमाउंट देना है, तो ये टोटली डिपेंड करेगा आपके क्रेडिट स्कोर के ऊपर। अगर आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा रहता है तो आपका इंटरेस्ट रेट कम रहेगा, अगर आपका क्रेडिट स्कोर खराब रहता है तो आपका इंटरेस्ट रेट ज़्यादा रहेगा। तो ये टोटली क्रेडिट स्कोर के ऊपर डिपेंड करता है। साथ ही यहाँ पे अगर हम टाइम पीरियड के यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे kotak bank से आप 6 साल तक के लिए Personal Loan ले सकते हो, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही सफिशिएंट टाइम पीरियड है अपने लोन को रिटर्न करने का। एंड यहाँ पे जब भी आप लोन लेते हो ना, साथ में आपको प्रोसेसिंग फीस भी देना पड़ता है जो कि एक्स्ट्रा आपको लगता है। तो यहाँ पे kotak bank में जो आपको प्रोसेसिंग फीस चार्ज किया जा रहा है वो 5% तक का लिया जा रहा है, मतलब जो भी आपका लोन अमाउंट होगा अप टू 5%, पूरा 5% की बात नहीं कर रहे हैं, आपका वो 2% भी हो सकता है, 3% भी हो सकता है, तो अप टू 5% तक आपको प्रोसेसिंग फीस भी आपको देना पड़ेगा। अब मान लो अगर आप यहाँ से लोन लेते हो और आपने मान लो एक भी ईएमआई मिस कर दी ना, तो यहाँ पे जैसे ही आप अपना ईएमआई मिस करोगे तो 750 रुपए प्लस टैक्सेस आपको देने पड़ेंगे एज बाउंसिंग चार्जेस। फिर यहाँ पे आप जितना दिन बाद अपना पेमेंट करोगे उस पर आपको 8% पर एनम का आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। इस चीज का यहाँ पे ध्यान देना है। और ये जो इंटरेस्ट आपको लगेगा वो पर डे के हिसाब से आपको देना पड़ेगा। साथ ही अगर आप मान लो आपने जब भी अपना ईएमआई बनवाया उस टाइम आपने अपना कोई एक पेमेंट का मोड बताया होगा कि हम इसी पेमेंट मोड से अपना पेमेंट जो है वो पेमेंट करेंगे। लेकिन किसी भी रीजन से अगर आपको अपना जो पेमेंट मोड है उसको चेंज कराना है तो यहाँ पे आपको पाँच सौ रुपए का जो चार्ज है वो पाँच सौ रुपये प्लस टैक्सेस का जो चार्ज है वो यहाँ पे आपको पे करना पड़ेगा। प्री पेमेंट क्लोजर्स की बात करें कि मान लो आपने मान लो फॉर एग्जांपल इनसे लोन लिया दस लाख रुपए का और आपका दो साल के बाद ही हो गया कि नहीं भैया मेरे पास पैसे आ गए, फालतू के इंटरेस्ट को देना, तो इसको बंद करवा देते हैं, चार्जेस भी बच जाएंगे और झमेला भी खत्म हो जाएगा। तो अगर आप पहले अपना लोन क्लोज कराना चाहते हो, तीन साल से पहले में अगर आप लोन क्लोज कराना चाहते हो तो आपको चार परसेंट का आपको यहाँ पे जो प्री पेमेंट चार्जेस है वो आपको देने, प्री पेमेंट क्लोजर चार्जेस देने पड़ेंगे। और अगर आप तीन साल के बाद अगर आप अपना लोन को क्लियर करना चाहते हो, मतलब प्री पेमेंट करके क्लोज करना चाहते हो, तो वहां पे आपको दो परसेंट का जो चार्ज है वो आपको देना पड़ेगा। तो ये हो गया आपके जितने भी प्री क्लोजर्स के चार्जेस। अब मान लो इसको हम एक एग्जांपल के साथ समझ लेते हैं कि मान लो अगर आप इनसे पाँच लाख रुपए का अगर आप लोन लेते हो चौदह परसेंट पर एनम के इंटरेस्ट के हिसाब से, तो एग्जांपल चौदह परसेंट हमने लिया, बीच का यहाँ पे लिया है, because normally आपको चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह परसेंट में ईजिली यहाँ पे लोन मिलने का चांसेस हाई रहता है। तो मान लो अगर आप पाँच लाख रुपए का लोन लेते हो चौदह परसेंट के हिसाब से, और अगर आप दो साल के लिए अगर आप यहाँ पे लोन लेना चाहते हो तो आपको इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें समझ लेते हैं। तो यहाँ पे जो आपका इंटरेस्ट बन करके आएगा दो साल के लिए वो होगा seventy six thousand one hundred fifty five rupees, मतलब ये अमाउंट जो है वो आपको एक्स्ट्रा में आपको देना पड़ेगा। साथ ही जो प्रोसेसिंग फीस है वो भी आपको पाँच परसेंट तक का आपको वहां पे देना पड़ेगा। एंड यहाँ पे जो आपका ईएमआई बन करके आएगा पाँच लाख के लिए दो साल के लिए, तो वो बनकर आएगा चौबीस हजार छह रुपया। ये जितना भी मैंने कैलकुलेशन में आपको बता रहा हूँ वो एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ। अगर आपका इंटरेस्ट रेट कम रहेगा तो आपका जो चार्जेस है वो कम हो जाएंगे, अगर आपका इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होगा तो आपके जो चार्जेस हैं वो बढ़ जाएंगे। तो सारी चीज़ें उसी हिसाब से डिफाइन होती है। साथ ही यहाँ पे आपको कुछ जो आपका गवर्नमेंट चार्जेस हैं वो भी आपको देने पड़ेंगे, जिसको स्टैम्प ड्यूटी वगैरह कहते हैं, तो वो चार्जेस भी यहाँ पे आपको पे करना पड़ेगा। तो ये हो गया पूरा का पूरा कैलकुलेशन अगर आप kotak bank se loan लेना चाहते हो तो। सो अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से समझ लेने के बाद अगर आप kotak bank se loan लेना चाहते हो तो लोन लेने का प्रोसेस जो हुआ बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको एक लिंक दे दिया है, आपको सिंपली उस लिंक को क्लिक करना है। जैसे ही आप लिंक को क्लिक करोगे सीधा सीधी आप kotak bank के वेबसाइट में चले जाओगे, कहीं और नहीं जाना है। लिंक जैसे ही करोगे kotak bank के ही वेबसाइट में जाओगे, ठीक है। उसके बाद आपको वहां पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के लिए आपको अपना मोबाइल नंबर वगैरह एंटर करना है। उसके बाद आप लॉगिन कर लोगे। लॉगिन करने के बाद आपको बहुत सिंपल से डिटेल्स अपने डालने हैं, जैसे कि आपका नाम हो गया, आप कहाँ रहते हो, आप कहाँ, आपका बैंक अकाउंट कहाँ पर है, मतलब kotak bank के अलावा कहीं पे आपका बैंक अकाउंट होगा ना, वो वहाँ पे आपको एंटर कर देना है। उसके बाद आप कितना अर्न करते हो, सारी चीज़ें चीज़ें सिंपल सिंपल डाल लेनी है।
उसके बाद आपको बताया जाएगा कि आप कितने लोन अमाउंट के लिए एलिजिबल हो। मतलब मान लो अगर आपको ये ऑफर कर दे रहे हैं कि पंद्रह लाख रुपए तक का आप लोन ले सकते हो, लेकिन अगर आपको चाहिए आठ लाख रुपए का लोन तो उसको आप वहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हो। कितने टाइम पीरियड के लिए चाहिए वो आप वहाँ पे सेलेक्ट कर लो। उसके बाद आपका वीडियो केवाईसी किया जाएगा, सारी चीज़ें सही रहेंगी तो पैसे आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। तो kotak bank से जो लोन लेने का प्रोसेस है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एंड अगर आपने अभी तक हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से ज्वाइन कर लो, because वहाँ पे आपको ये Personal Loan, क्रेडिट कार्ड्स और स्पेशल डिस्काउंट रिलेटेड बहुत सारे लिंक्स आपको हम वहाँ पे शेयर करते रहते हैं। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है टेलीग्राम का। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जल्दी मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।